Hello friends, welcome to my YouTube channel Infinity Knowledge. आज का हमारा टॉपिक है asymptotes. यह हमारा इस टॉपिक के ऊपर थर्ड वीडियो है। सबसे पहले वीडियो के अंदर हमने asymptote का बेसिक जाना, जिसके अंदर हमने एक एग्जांपल किया जिसके अंदर m की तीनों वैल्यू अलग अलग थी। उसके बाद में हमने दूसरे वीडियो के अंदर एक और एग्जांपल लिया जिसके अंदर m की दो वैल्यू सेम थी और एक वैल्यू अलग थी। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक अलग टाइप का एग्जाम्पल डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का हमारा एग्जाम्पल है x cube plus y cube equals to three a x y. यहाँ पर जो एक कर्व दिया गया है हमको इसके asymptotes फाइंड करने हैं। तो asymptote फाइंड करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जो हमारा एक कर्व है इसकी डिग्री का पता लगाएंगे। तो हम इस कर्व को देख के बता सकते हैं कि इसकी डिग्री कितनी है। इस कर्व की डिग्री आएगी हमारे पास थ्री, और यहाँ पे डिग्री थ्री कैसे है ये भी हम देख लेते हैं। हमने क्या किया कि जो ये कर्व है इसकी हर एक टर्म की डिग्री फाइंड की। जैसे पहली टर्म है एक्स क्यूब, इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी थ्री। सेकेंड टर्म है वाई क्यूब, इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी थ्री। और यहाँ पे जो है थ्री ए एक्स वाई, इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी टू। अब यहाँ पर इनमें से जो मैक्सिमम वैल्यू है वही हमारी इस कर्व की डिग्री हो जाएगी। तो यहाँ पे इसकी डिग्री हो जाएगी थ्री। यहाँ पर जो ये कर्व है इसकी सारी टर्म्स को मैं एक साइड में लिख लेता हूँ जिससे हमको कैलकुलेशन के अंदर आसानी हो। तो ये बन जाएगा x cube plus y cube minus three a x y equals to zero. अब यहाँ पर हम स्टेप फर्स्ट के अंदर क्या करेंगे कि जितनी भी हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म्स है उन सबको एक साथ लिख लेंगे। तो यहाँ पे हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म है दो हमारे पास, एक तो है एक्स क्यूब एक है वाई क्यूब। तो इन दोनों को हम एक साथ लिख लेंगे, x cube plus y cube, और इसको हम बोल देंगे phi three x comma y equals to हो गया हमारे पास x cube plus y cube. अब इसके बाद में हम जो फाइव थ्री एक्स वाई है इसके अंदर एक्स इक्वल्स टू वन रख देंगे और वाई इक्वल्स टू रख देंगे एम। तो हमारे पास जो ये फाइव थ्री एक्स वाई है ये बन जाएगा phi three one comma m, ये इक्वल्स टू हो जाएगा वन प्लस एम क्यूब। क्योंकि हमारा पूरा का पूरा एम का ही फंक्शन है तो इसको हम क्या लिख देंगे phi three m equals to one plus m cube. अब इसके बाद में हम लिखेंगे phi two m. Phi two m का मतलब यहाँ पर जितनी भी टर्म्स जिनकी डिग्री टू है उन सबको हम यहाँ पे लिख लेंगे। कैसे, x equals to one रख के और y equals to m रख के। तो यहाँ पे केवल एक ही टर्म है जिसकी डिग्री हमारे पास टू है, तो ये टर्म हम यहाँ पे लिख लेंगे और इसके अंदर x equals to one put कर देंगे और y equals to m put कर देंगे। तो हमारे पास जो ये फाइव टू एम है वो बन जाएगा phi two m equals to minus three a m.
यहाँ पे अगर हम फाइव वन एम देखें तो वो जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ऐसी कोई टर्म ही नहीं है जिसकी डिग्री वन हो। तो phi one m equals to हो जाएगा zero, phi one m equals to हो जाएगा ज़ीरो। यहाँ पर फाइव जीरो एम लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे पूरे इक्वेशन के अंदर कहीं पे भी यूज नहीं होगा। अब इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप के अंदर हम क्या करेंगे कि जो फाइव थ्री एम है इसको इक्वल्स टू ज़ीरो पुट करके एम की वैल्यूज निकालेंगे। तो स्टेप टू, स्टेप टू के अंदर हम क्या करेंगे, फाइव थ्री एम को ज़ीरो के इक्वल्स टू रखेंगे तो one plus m cube equals to आ गया ज़ीरो। तो यहाँ से एम की वैल्यूज निकालेंगे तो यहाँ से जो एम है वो इक्वल्स टू आ जाएगा minus one comma one plus minus j root three divide by two. तो यहाँ पर हमारे पास m की एक वैल्यू तो रियल आ रही है और दो वैल्यू आ रही है इमेजिनरी। इसका मतलब जो हमारे कर्व है जिसकी डिग्री थ्री है इसका केवल एक ही asymptote होगा जिसकी स्लोप होगी नेगेटिव वन। अब हमारे पास जो एक asymptote है उसकी स्लोप तो हमारे पास आ गई। अब इसके लिए हमको c की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी क्योंकि जो asymptote है उसकी इक्वेशन होती है y equals to m x plus c. तो यहाँ पर हमने m की वैल्यू तो निकाल ली है, अब c की वैल्यू और निकालनी है। अब जो c की वैल्यू निकालते हैं हम उसके लिए फॉर्मूला यूज लेते हैं c phi dash n m plus phi n minus one m equals to zero. तो यहाँ पर जो n है वो है हमारे कर्व की डिग्री, तो कर्व की डिग्री है हमारे पास तीन, तो यह हो जाएगा phi three dash m plus phi two m equals to zero. अब फाइव थ्री डैश एम कितना आ जाएगा, यहाँ से phi three dash m equals to आ जाएगा थ्री एम स्क्वायर, तो c into three m square plus phi two m कितना है, फाइव टू एम है हमारे पास minus three a m minus three a m equals to zero. अब इसके अंदर हम रख देंगे m equals to minus one, क्योंकि हमको m equals to minus one के लिए c की वैल्यू निकालनी है, तो इस इक्वेशन के अंदर हम रख देंगे m equals to minus one. तो जब हम इसके अंदर m equals to minus one रखेंगे तो ये बन जाएगा थ्री इंटू माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास one plus three a equals to zero, क्योंकि m की वैल्यू माइनस वन है, minus one minus one equals to हो गया प्लस, तो ये हो गया three c plus three a equals to zero. तो ये बन जाएगा हमारे पास c plus a equals to zero. तो यहाँ से c की जो वैल्यू है वो आ गई माइनस ए।
अब हमारे पास c की वैल्यू भी आ गई और m की वैल्यू भी आ गई, तो हमारे पास जो asymptote की इक्वेशन है वो बन जाएगी y equals to minus one, क्योंकि m की वैल्यू माइनस वन है, into x plus c, c की वैल्यू है हमारे पास माइनस ए, तो माइनस ए, तो हमारे पास जो asymptote है उसकी इक्वेशन आ जाएगी y equals to minus x minus a। तो यहाँ पर हमारा जो कर्व है था उसकी जो डिग्री थी वो थ्री के इक्वल थी, तो यहाँ पर जो हमारे asymptotes थे वो हमारे अधिकतम थ्री के इक्वल आ सकते थे, पर यहाँ पे हमारा जो asymptote आया है वो केवल एक ही आया है। क्यों आया है? क्योंकि हमारे पास दो m की वैल्यू इमेजिनरी आ गई, इसलिए हमारे पास जो ये दिया गया कर्व है उसके लिए केवल एक ही asymptote आया है। तो आज की वीडियो के अंदर इतना ही फ्रेंड्स, थैंक यू।